दाटिए लीर भीयुट सब्सक्राइब दाटिव लीर दाटिव पर सर्ई चांट weंगक से है वो नेच्टरल पावर पर जो हैं बिलीव करते हैं सोचल कांट्रेक्ट थियूरी भी उन्होंने दी है तो लेट स्टार्ट विछ जोहन लोग जोहन लोग बॉन ऑन अगस्ट 29 1632 इन रिंग्टर्न सॉमर्सेट इंग्लैंड वेंट वेस्ट मिन्स्टर स्कूल एंदेन क्राइस्ट चर्च उनिवस्टी ऑफ ऑक्सफोर्ट तो वह ऑक्सफोर्ट से पड़े हुए हैं उनका जो बर्थ है वह इंग्लैंड में हुआ था 1632 में एट ओक्सफोर्ट इस स्टडि़ मेडिसीन विच वूद प्लिटिकल फिलोजफी एपिस्टोमोलोजी और एजूकेशन होगी जैसे कि political philosophy होगी epistemology होगी और education होगी Locke's writings help found modern western philosophy लोग जो है उनसे जो है Western philosophy के बारे में पता चलता है according to Locke political power is the natural power of each man वो कहते हैं कि जो political power है वो हमारी natural power है और हर एक की है हर एक विक्ती की है collectively है given up into the hands by designated body एक विक्ती जो उनने design किया जो structure design किया होता है और विक्ती के हाथ में जो powers होती है वो collectively काम तो हम सब करते हैं जैसे PM हो गया PM के साथ जो लोग सबा बनती है collective responsibility भी होती है जिनकी जैसे cabinet ministers है लेकिन काम तो वो सब इकटे करते हैं तो ये एक designated body है तो ये एक designated body है एक अकेला वेक्ती है अकेला वेक्ती जो है वो नहीं कर सकता लेकिन जैसे हमने PM बनाया होता है designated body होती है पूरा structure होता है तो वो जो काम है infrastructure अच्छे से जैसे बना हो तो काम अच्छे से होता है तो वैसे ही अगर हम design किया हो सारा पता हो कि कौन PM है तो वो अच्छे से PM के बारे में प्रेजेंट के बारे में जैसे एक designated body होती है तो वो काम जो है वो जो है अच्छे डंग से चलता है because government exists solely for the well-being of the community any government that breaks the compact can and should be replaced अगर कोई भी विक्ती जो है अच्छे से काम नहीं करता तो उसे replace कर सकते है the community has a moral obligation to revolt against or otherwise replace any government that forgets that if it exists only for the people's benefit और उन्हेंने कहा है कि अगर वो काम benefit लोगों के benefit के लिए काम नहीं करे तो उसे हम replace कर सकते हैं लोग felt it was important to closely examine public institutions and be clear about what functions were legitimate और उन्हें यह है कि क्या हमें examine सबसे पहले करना चाहिए कि जो काम हम कर रहे हैं क्या वो काम public institutions के according हैं के नहीं है ठीक है legitimate है यह नहीं है लेगली काम हो रहा है के नहीं हो रहा अगर लेगली काम होगा तब ही जो structure है वो अच्छे से चलेगा तब ही जो है सभी का welfare होगा अगर जो काम है अच्छे से नहीं होगा लेगली काम नहीं होगा तो वो क्या होगे फिर नर की होगे तो ऐसी कमेंट की कोई जुरूरत नहीं होगे and what areas of life were inappropriate for those institutions to participate in or exert influence he also believed that determining the proper role of comment would allows humans to flourish as individuals and as societies both materially or spiritually because God gave man the ability to reason the freedom that a properly executed government provides for human amounts to the fulfillment of the divine purpose for humanity for Locke, the moral order of natural law is permanent and self-perpetuating governments are only factors contributing to that moral order just like he said that God gave us all the ability, freedom, that we can work well divine purpose which we can fulfill the humanity the Goding which is natural law is permanent so Goding should be able to contribute and contribute next we have empirical theory for knowledge and he says that knowledge is all about our experience जनम लेता है तो यह जो दिमाग होता है तो यह सब जो हमें दिरे दिरे पता चलता है जब एक वेक्ति जो जनम लेता है तब उसको कुछ नहीं पता होता है जो जनम लेता करना सब्जेक्ट करना जैसे की साइंस भी करना बहुत होता है तक तक तो हम करते हैं तक के बाब जो हैं चेंजी आ जाते हैं तो हर एक विक्ति जो है हर एक चीज में महारत हासिल नहीं कर पाता तो कॉंप्रोमाइज हो जाता है वो कहते हैं हर एक विक्ति के लिए हर एक experience लेना जो है जुरूरी कई बार वो नहीं कर पाता जुरूरी नहीं कि एक विक्ति अगर study में अच्छा तो बाकी कामों में भी अच्छा होगा अगर एक व our knowledge is necessarily limited in these ways we can still be certain of some things for example we have an intuitive and immediate knowledge of our own existence even if we are ignorant of the metaphysical essence of our souls we also have a demonstrative knowledge of God's existence though our understanding cannot fully comprehend who are and what he is we don't know about God's existence we know that our ideas correspond to external realities because the mind cannot invent such things without experience because when we don't know about realities we don't know about realities without experience that we can't invent anything a blind man for example would not be able to form a concept of color just as if someone is blind doesn't know what color concept is we don't know about everything we don't know about God's existence therefore those of us who have sight can reason that since we do perceive colors they exist okay what is it that everyone has their own reasons their own thinking and their own views they exist a natural foundation of reason Locke argues that God gave us our capacity for reason to aid us in the search for effort truth Locke say that God has given us the capacity to find reason search and know what is right and what is wrong as God's creation we know that we must perceive ourselves to help us God created in us a natural aversion to misery and a desire for happiness so we avoid things that causes pain and seek our outer pleasure instinct so there are many things that we give to ourselves and some things that we give to ourselves and some things that we give to ourselves so this is why we need to do that we need to get happiness we can reason that since we are all equally God's children God must want everyone to be happy so this is the most important point that if we all are God's children who are equal to them then they also want to be happy if one person makes another unhappy by causing him pain that person has rejected God's will if one person makes another unhappy by causing him pain if one person makes another unhappy by causing him pain then we want to be happy we want to be happy why? it's because God is saying that that all the people are equal and that all those people do not to be wrong so each person has a duty to preserve other people as well as himself so the duty of everything is to preserve yourself and that's not to be wrong that all those people do not to be wrong so that all those people have to be wrong that all those people do not to be wrong Recognizing the responsibility to perceive the rights of all humankind naturally leads to tolerance the notion that forms a basis for log's belief in the separation of church and state. If we all must come to discover the truth for a reason, then no one man is naturally better able to discover truth than any other man. For this reason, political leaders do not have the right to impose beliefs on the people because everything we understand comes through experience and is translated by reason. No outside force can make us understand something in conflict with our own ideas. Log insists that if men were to follow the government blindly, they would be surrendering their own reason and thus violating God's law or natural law. The right to private property is the cornerstone of log's political theory. The right to private property is the cornerstone of log's political theory. प्राइवान राइडा है। लोक ने बहुत जादा इसे डिसक्राइब किया हुआ है कि हर एक व्यक्ति का प्राइड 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 होना चाहिए। λέ Ace, Incapsulating How Each Man Relates To God And To Other Man और उनने ये भी बता है कि कैसे हर एक व्यक्ति जो है वह बहुत जुडा हुआ है। करता है लोग एक्स्पेंस दाट मैं और इग्जिनली एग्जिस्ट इन विच ही नीड आंसर ओनली तो दो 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 आंसर देना पड़ता है इसलिए उसे नेचर को आंसर देना पड़ता है वो एक जो विक्ती है वो तक तक जो अपनी मनमर्जी का काम कर सकता है जब वो किसी को हमनी करता सभी के साथ चांती महें रहता है और बिकोस देना रहता है और उसे बहुत चीज राइट इसलिए दिये गए हैं तांकि उसकी हल्प हो वो सर्वाइब कर सके और वो खुश रहे God has provided us with all the materials we need to pursue those ends but these natural resources are useless until men apply the efforts to them यह सारे जो material हमें प्रवाइड किये जाते हैं यह सब जो resources है वो तब तक useless है जब व्यक्ती जो है वो अपने efforts apply नहीं करता for example a field is useless until it produces food and no field will produce food until someone farms it अगर एक खेत पर जो है farming नहीं की जाते तो वो तब तक useless है लेकिन farmer अगर farming नहीं करता तब भी जो है farming नहीं होगी law proposes that because all men on their bodies completely any product of their physical labor also belongs to them thus when a man works on some good or material he becomes the owner of that good or material जैसे सभी वेक्ती जो है completely depend करते हैं सभी चीजों के लिए जैसे की labor basic necessities चाहिए होती है चाहे physical labor भी उनसे जो है belong करती है material भी good होना चाहिए surviving के लिए जो material भी होने चाहिए basic necessities के लिए the man who farms the land and has produced food on the land and the food that his labor created the only restriction to private property is that he because God wants all his children to be happy no man can took possession of something if he harms another in doing so तो सिरफ इसमें ये restrictions हैं कि भगवान यहीं चाहते हैं कि सभी वेक्ती जो हैं वो happy रहे लेकिन अगर कोई चीज है किसी का हाम करती है किसी को गलत करती है तो वो हमें नहीं करने चाहिए he cannot take possession of more than he can use for example because he would then be wasting materials that might otherwise be used by another person unfortunately the world is afflicted by a moral man who violated this natural laws तो कई बार immoral man's होते हैं जो कि moral values को नहीं मानते और इन सभी जो rules regulations है natural laws है उन्हें जो है वोइलेट करते हैं by coming together in the social political compact of a community that can create and enforce laws men are guaranteed better protection of their property and other freedom और beauty को क्या चाहिए कि protection होनी चाहिए property को और हर है体 ठीकी freedom होनी चाहिए तो in short जो है। राइबेट प्रॉपर्टी के मर्थक हैं । स्पोर्ट्र हैं। वो चाहते हैं कि protection भी होनी चाहिए सभी के साथ अच्छा भी होना चाहिए welfare होनी चाहिए, सभी की development होनी चाहिए और freedom होनी चाहिए सभी को So, hope you like this channel Jai Hind, Jai Bhara